नमस्कार। एल सेक्शन फ़िल्टर या choke input LC filter, L अनुभाग फ़िल्टर या चोक निवेशी एलसी फ़िल्टर क्या चीज़ होती है, उसके बारे में हम आज बात करेंगे। लोड प्रतिरोध के पार्श्व पथ में संयोजित संधारित्र फ़िल्टर अथवा श्रेणी क्रम में प्रेरक कुंडली द्वारा सभी लोड प्रतिरोधकों के लिए ऊर्मिका गुणांक का मान अपेक्षित मान तक कम नहीं किया जा सकता। इसलिए ऊर्मिका गुणांक का मान अल्पमत करने के लिए एलसी फ़िल्टर का उपयोग करते हैं, जिसमें लोड प्रतिरोध की श्रेणी क्रम में एक प्रेरक कुंडली व पार्श्व पथ में संधारित्र संयोजित होता है। एक प्रेरक कुंडली व एक संधारित्र से बना एलसी फ़िल्टर एल आकृति के होने के कारण एल अनुभाग फ़िल्टर कहलाता है। जब दिष्टकारी से प्राप्त स्पंदमान दिष्टता वोल्टा प्रेरक कुंडली में से प्रवाहित होता है तो इसका दिष्ट वोल्टा घटक प्रेरकत्व का प्रतिबाधा शून्य होने के कारण निर्बाध रूप में प्रवाहित होता है और प्रत्यावर्ती घटक उर्मिका घटक के लिए प्रेरक कुंडली की प्रतिबाधा के कारण उर्मिका घटक वोल्टा का पतन होता है। इससे निर्गत धारा में जो शेष उर्मिका धारा रह जाती है, उसको संधारित्र सी उपपथ बाईपास प्रदान करता है और दिष्ट धारा के लिए संधारित्र अनंत मान के लिए प्रतिबाधा उपस्थित कर रोकता है। इस प्रकार यह फ़िल्टर परिपथ एक छलनी के समान कार्य करता है जो उर्मिका धारा को उपपथ प्रदान करने के अल, कर अलग कर देता है तथा दिष्ट धारा लोड प्रतिरोध में से प्रवाहित होने देता है। उपरोक्त वर्णन में यह स्पष्ट होता है कि उर्मिका आवृत्ति के लिए चोक का प्रतिघात अधिक तथा संधारित्र का प्रतिघात कम होना चाहिए। गणितीय रूप से एल अनुभाग के फ़िल्टर का विश्लेषण करने के लिए फ़िल्टर के निवेश पर प्राप्त वोल्टा तरंग के रूप में जो फूरियर विस्तार है उसका हम उपयोग करते हैं। पूर्ण तरंग दिष्टकारी से प्राप्त स्पंदमान वोल्टा के फूरियर प्रसार से जो ई का मान है वो two V M by pi minus four V M by three pi cos two omega t minus four V M cos four omega t divide by fifteen pi. यहाँ डायोड पर निविष्ट वोल्टा का शिखर मान वी एम होता है और आवृत्ति ओमेगा है। उपरोक्त समीकरण में का जो प्रथम पद है two V M by pi filter के निवेश पर दिष्ट वोल्टा को व्यक्त करता है। जो वी डी सी है वो टू वी एम बाई पाई तथा I D C two V M by pi R L के बराबर होती है, जैसे कि हमने यहाँ पे दर्शाया है।
यहाँ दिष्ट धारा के कारण लोड प्रतिरोध आर एल के सिरों पर निर्गत वोल्टा ई डी सी है। इस समीकरण का दूसरा तथा तीसरा पद द्वितीय तथा चतुर्थ प्रसंवादियों हार्मोनिक्स को व्यक्त करता है, जिसे फिल्टर द्वारा पृथक करना चाहते हैं। चूँकि उच्च संनादी वाले वोल्टा का मान द्वितीय संनादी वोल्टा प्रथम ऊर्मिका पद की तुलना में नगण्य होता है, इसलिए ऊर्मिका घटकों में केवल प्रथम पद अर्थात द्वितीय संनादी वाली वोल्टा ही महत्वपूर्ण होती है। इसलिए जो वोल्टा है उसको हम इस प्रकार से लिख सकते हैं, E is equal to four E M four V M by three pi cos two omega T. आवृत्ति टू ओमेगा पर संधारित्र का प्रतिघात X C is equal to one by two omega C load प्रतिरोध आर एल की तुलना में नगण्य है, इसलिए लगभग संपूर्ण ऊर्मिका धारा प्रेरक कुंडली तथा संधारित्र में से प्रवाहित मानी जा सकती है। ऊर्मिका धारा I A C is equal to V A C divide by two omega L minus one by two omega C, ये इसका मान होता है जो एक्स एल और एक्स सी के मान के बराबर है। तो हम इसको अगर सॉल्व करेंगे तो I A C is equal to four E M divide by three pi bracket में two omega L minus one by two omega C cos two omega T, ये हो जाता है eight V M omega C divide by three pi bracket में four omega square L C minus one cos two omega T. ऊर्मिका धारा का वर्ग मा, माध्य मूल मान जो प्रभावी मान है जिसको हम कहते हैं I R M S, इसका वैल्यू हो जाएगी eight E M omega C divide by three pi bracket में four omega square L C minus one under root one by T integral of cos square two omega T D T और इसके लिमिट से ज़ीरो से लेके टी तक। इसकी वैल्यू हो जाएगी eight V M omega C divide by three pi bracket में four omega square L C minus one one by root two. अतः ऊर्मिका धारा द्वारा संधारित्र सी के सिरों में माध्य वोल्टा उसको हम इस तरह से कह सकते हैं ई आर एम एस या V R M S is equal to I dash R M S one by two omega C. Load पर ऊर्मिका वोल्टा V A C is equal to four E M divide by three root two pi four omega square L C minus one. ऊर्मिका गुणांक का जो डेफिनेशन है वो है ऊर्मिका वोल्टा का प्रभावी मान डिवाइड बाई दिष्ट वोल्टा। तो हम ऊर्मिका गुणांक gamma is equal to four V M divide by three root two pi bracket में four omega square L C minus one bracket close into pi by two V M. इसको अगर सिंप्लीफाई करेंगे तो इसकी वैल्यू आ जाएगी root two divide by three bracket में four omega square L C minus one ये हो जाएगा zero point four seven divide by bracket में four omega square L C minus one bracket close. इस प्रकार उर्मी का गुणांक लोड प्रतिबाधा अर्थात लोड धारा पर निर्भर नहीं करता तथा इसका मान को न्यून करने के लिए आवश्यक होगा कि four omega square L C का मान वन के सापेक्ष बहुत अधिक हो। अतः
अब तो सबने रेसिडेंशियल में अठारह परसेंट ही कर दिया ना।
four omega square L C very much greater than one के लिए gamma should be equal to zero point one one eight divide by omega square L C, ये हो जाएगा zero point one one eight divide by four pi square F square L C, क्योंकि ओमेगा की वैल्यू हमें पता है टू पाई एफ के बराबर होती है। इस, इससे हमें ये स्पष्ट होता है कि उर्मी का गुणांक गामा आवृत्ति का वर्ग एफ स्क्वायर प्रेरकत्व एल तथा धारिता सी के व्युत्क्रमानुपाती होती है। अतः कम उर्मी का गुणांक के लिए आवश्यक है कि प्रेरकत्व एल तथा धारिता सी का मान अधिक होना चाहिए।
इक्कीस परसेंट बढ़ा के
निवेशी प्रेरकत्व का क्रांतिक मान critical value of input inductor ये कितना होता है, उसके लिए हम इस ग्राफ का प्रयोग लेते हैं। एलसी फिल्टर में लोड पर अ, अ, कम लोड पर अर्थात आरएल के अधिक मानों व कम लोड धारा के लिए संधारित्र अधिक प्रभावी होता है। संधारित्र निविष्ट वोल्टता के शिखर मान तक आवेशित होता है तथा लोड के अनावेशन अल्प मात्रा में ही हो पाता है, जिससे निर्गत डीसी वोल्टता अधिक हो रहती है। लोड धारा बढ़ने आरएल कम होने पर संधारित्र का लोड से अनावेशन तीव्र गति से होता है, जिससे माध्य वोल्टता डीसी वोल्टता से कम होती है। धारा बढ़ने के साथ फिल्टर में प्रेरकत्व का प्रभाव बढ़ता है और एक निश्चित मान आई के के पश्चात फिल्टर लगभग श्रेणी प्रेरकत्व फिल्टर की भांति कार्य करता है। पार्श्वपथ संधारित्र फिल्टर में डायोड का चालन अल्प समय अल्प चालन कोण के लिए होता है, जबकि निविष्ट वोल्टता संधारित्र पर वोल्टता से अधिक होता है। लोड प्रतिरोध आरएल कम होने पर संधारित्र का अनावेशन तीव्र होने से डायोड का चालन कोण बढ़ता जाता है। लोड धारा आई के की स्थिति में उससे अधिक लोड धारा के लिए डायोड चालन निरंतर होता है व प्रेरक कुंडली में से धारा प्रवाह निरंतर होने से प्रेरकत्व के द्वारा वोल्टता नियमन प्रभावी हो जाता है। क्रांतिक अवस्था I D C equal to I K पर मुख्य उर्मी का घटक द्वितीय संनादि का आयाम शिखर मान निर्गत दिश धारा के बराबर हो जाता है। जो निर्गत दिश धारा है I D C वो आई के के बराबर हो जाएगी, two V M by pi R के बराबर होती है। द्वितीय संनादि के संगत धारा का शिखर मान हो जाएगा four V M divide by three pi Z या एक्स एल।
जेड की वैल्यू हम द्वितीय संधारित्र के लिए प्रतिबाधा है तो इसका मतलब two V M by pi R should be equal to four V M by three pi Z two. तो आर का मान हो जाएगा one point five Z two के बराबर हो जाएगा। सामान्यतः omega L is very much greater than one by omega C, अतः जेड टू का जो मान है वो हो जाएगा ब्रैकेट में two omega L minus one by two omega C, that is nearly equal to two omega L. अब क्रांतिक अवस्था में आर की वैल्यू हो जाएगी one point five into two omega L, तो एल हो जाएगा आर बाई थ्री ओमेगा, तो I D C is equal to two V M by three pi omega L. I K का मान कम से कम रखा जाता है और इसके लिए अधिक प्रेरकत्व का उपयोग करना पड़ता है। अब हम बात करते हैं स्रावी प्रतिरोध या ब्लीडर रेजिस्टेंस क्या होता है। लोड प्रतिरोध अधिक होने पर जब लोड धारा क्रांतिक धारा से कम होती है तो निर्गत दिष्ट वोल्टता में वृद्धि होती है। दिष्ट वोल्टता का यह परिवर्तन रोकने के लिए लोड प्रतिरोध के समांतर क्रम में एक उपयुक्त प्रतिरोध लगा दिया जाता है, जिसे आरएल अधिक होने पर लगभग आई के धारा प्रवाहित होती है। इस कारण परिणामी लोड धारा आई के से कम नहीं हो पाती और निर्गत दिष्ट वोल्टता नियत बनी रहती है। लोड के समांतर क्रम में जोड़ा गया यह प्रतिरोध स्रावी या ब्लीडर प्रतिरोध कहलाता है। धन्यवाद।